महिलाएं अब हर जगह हर क्षेत्र में अपनी एक अलग पहचान बना रही है और स्वयम को आत्म निर्भर बनाने में विपूरा जोर दे रही है इस क्रम में अब यूगी सरकार प्रदेश की महिलाओं को आत्म निर्भर बनाने के लिए उन्हें स्वरोजगार उन्मुख एरिक्षा प्रसिक्षन कारिक्रम से जोड रही है आपको बता दें कि मिशन शक्ती के तहट यूपी सरकार द्वारा 18,000 बहनों को निशुल्क एरिक्षा चलाने का प्रसिक्षन दिया जाएगा प्रसिक्षन के लिए 18 से 40 वर्ष की आयू वद्दस्वी पास महिलाओं का चयन हुआ है सभी महिलाओं को ड्राइविंग लाइसेंस और सस्ती ब्यास दरों पर एरिक्षा दिलाने की सुविधा भी उपलब्ध कराई जा रही है साथ ही एरिक्षा पर 50,000 रुपए तक की सबसिडी भी प्रदान की जा रही है आपको बता दें हर जिले से 200 और प्रदेश भर से 18,022 सरकार की इस योजना से जुड़कर स्वरोजगार की ओर बढ़ रही है यूपी कौन में MD प्रवीन सिंग ने बताया कि मिशन शक्ती योजना के तहट एरिक्षा प्रसिक्षन कारिक्रम MSME विभाग द्वारा संचालित किया गया है महिलाओं को यातायात संबंधी नियमों की जानकारी भी पूर्ण रूप से दी जा रही है यूपी सरकार की यह पहल नकेवल महिलाओं को आर्थिक रूप से आत्म निर्भर बना रही है बलकि सडक सुरक्षा और पबलिक ट्रांसपोर्ट में महिलाओं की भूमिका को भी सचक्त बना रही है इससे प्रदेश में महिला ड्राइवरों की संख्या में व्रधी होगी और वे समाज के लिए एक नई मिसाल कायम करेंगी